और सरकार क्या जो अपने आपको चौकिदार मानती है ये ट्रैवेल एजेंसी बन गई है स्कैम्स्टर्स की आईए साब आईए लूट के चले जाईए तो ये सवाल बहुत गंभीर हैं कि चीन से आपके रिष्टे कितने गहरे हैं और इतने गहरे क्यों हैं कि उसकी कीमत देश की सीमाओं पर भी हमें अदा करनी पड़ती है गुजरात में के भीतर भी हमें उसकी सीमा उसकी कीमत अदा करनी पड़ रही है किस स्तर तक आपके रिष्टे हैं गुजरात के लोगों को भी और देश के पूरे देश के लोगों को भी मूर्ख बनाया था कि साब डोलेरा में चीन के सहयोग से गिफ्ट सिटी बन रही है, वहाँ स्मार्ट सिटी बन रही है, स्मार्ट सिटी कहाँ बनी? स्मार्ट सिटी बनी, अरुनाचल में हमारे बॉर्डर के भीतरा के चाइना स्मार्ट सिटी बना के चला गया। अब देश यह समझ चुका है कि अब एप अनिस्टॉल करने से काम नहीं चलेगा system में एक वाइरस है अब उस वाइरस को निकालना होगा 2024 की इंजार हो रही है कि उस वाइरस को निकालने अब यह एप वेप से काम चलेगा नहीं कि नमस्कार दोस्तों इतिहास में कुछ महान नेताओं के नारे अमर हो जाते हैं जय जवान जय किसान शास्त्री जी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा नेता जी ने कहा था लेकिन कुछ निकम्हें नेताओं के भी नारे अमर होते हैं मैं नाम नहीं लूँगा एक निकम्हें नेता ने कहा न हमारी सीमा में कोई घुसा हुआ है न कोई आया ये भी अमर हो गया नारा जब गलवान में चीनी सेना हमारी पोस्ट पर कबज़ा करने आई तब ये सफेज जूट इस देश के सामने परोसा गया और ये अमर हो गया लेकिन ये चीनी घुसपै्ट सिर्फ बौर्डर तक हो वही तक स्रीमित रहे ऐसा नहीं अब वो गुज्रात तक पहुंच गई है वो ऐसा राज्य जिस में जहां से प्रधानमंतरी खुद आते हैं जहां से ग्रहمنंतरी खुद आते हैं उस राज्य में चीन की घुसपैट कैसे हुई है आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ना केवल घुसपैट हुई यह व्यक्ति पाकिस्तान से सटे हुए दो जिले बनासकांठा और पाटन वहां बैठ कर 9 दिन में 2400 करोड रुपए की चपत लगाकर गायब हो गया देखिए लोगों की शिकायतें 2022 की शिकायतें आपको स्क्रीन पर दिख रही है जो इसके विक्टिम से जो शिकार थे इस स्कैम के भूले भाले लोग गुजरात के 1200 लोग इसके शिकार बने और ये व्यक्ति आप सोचिए कितना सम्वेदन शील इलाका है गुजरात के ये जिले जो पाकिस्तान से सटे हुए है वहाँ एक चीन का व्यक्ति आता है और ये उस दौरान आता है जब प्रधान मंत्री महिने में एक या दो या तीन या चार बार गुजरात प्रचार करने जा रहे थे चुनाब के उस दौरान ये स्कैम भी हो रहा था पुलिस व्यस्त थी या पुलिस किसी दबाव में थी ये क्या चल रहा था इसका उत्तर आप लोगी ढूंडेंगे हम भी ढूंडने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन कुछ तो चल रहा था अक्सर सुनाई देता है कि एक चौकीदार है वो चौकीदारी कर रहा है देश की उसके दोस्त अकुछ हैं उन में से गुजरात के भी कुछ बाहर के भी सहयोग्यों के साथ मिलकर देश का पैसा लेकर बाहर चले गए तो सुनाए देश के बाहर से एक व्यक्ति आता है और माफ कीजिएगा दुश्मन देश का एक व्यक्ति आता है हमारे देश के 1400 करोड रुपे लूट के चला जाता है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं कि कुल मिलाकर नुकसान 4600 करोड का है क्योंकि और राजियों में भी ये डैनी डेटा नाम की जो एप थी और इस एप को प्रचारित कौन कर रहा है आप स्क्रीन पर देख रहे हैं पुलीस बिचारी अपनी तरफ से तो नहीं प्रचारित कर रही हुगी उनको भी कहीं से निर्देश हुए होंगे पुलीस के जवान इस एप को प्रचारित करते वे आपको इस इन चित्रों में दिख रहे है तो यह इशारा कहां से हुआ पुलीस एक एप को जो की एक चीनी व्यक्ति द्वारा बनाई गई गई एप है था खी द्वाराइश एप मेड़श एक अप जाड़ीड़ एप मेड़ एप जवा जाड़ीश चिनी स्ट्यर लाइशाल ठाव प्रच फो यह एप को गुझराथ don't forget it's the same state where the home minister comes from where the prime minister comes from and they keep talking about the gujarat model ऐसे राज्य में यह हुआ चौकिदार साहब बोलते हैं साहब हमने चीनी एपस पर बैन लगा दिया और चीन की जालरों पर बैन लगा दिया तो यह तो क्या हो रहा है आपके सामने हो रहा है तो यह संभव नहीं है कि जिस साहब की इशारे के बगैर पत्ता नहीं हिलता इस देश का उनके आंगन में चीनी घुसकर आया नौ दिन रहा बारासो लोगों को शिकार बनाया चौदासो करोड रुपे लूटके चला गया या तो जो कहता है मैं चौकिदार हूँ वो चौकिदारी ठीक नहीं कर रहा या फिर और ज्यादा गंभीर मामला है हम तो बहुत सवाल पूछ चुके हैं इसाब चीन से आपका रिष्टा क्या है हम तो बार-बार पूछते हैं जब आज से 20 21 साल पहले आपको कहीं का वीजा नहीं मिलता था तो चीन आपका बड़ा स्वागत करता था और आप बार-बार चले भी जाते थे तो ये रिष्टा क्या है इस रिष्टे के चलते भारत को ना केवल सीमाओं पर नुकसान हो रहा है आपने तो बड़ी-बड़ी धींगे हांकी थी गुजरात के लोगों को भी और देश के पूरे देश के लोगों को भी मूर्ख बनाया था कि साथ डोलेरा में चीन के सहयोग से गिफ्ट सिटी बन रही है वहां स्मार्ट सिटी बन रही है स्मार्ट सिटी कहां बनी स्मार्ट सिटी बनी अरूनाचल में हमारे बार्डर के भीतर आखे चाईना स्मार्ट सिटी बनागे चला गया तो उस वक्त आपने चीन के नाम से मूर्ख बनाया और तो और गुझरात के करिकुलम में चीन की भाषा तक लाए आप, क्या चीन का प्रेम है साब आपके साथ, चलिए आपका प्रेम आपको मुबारक हो, देश को नुकसान कैसे होगा, गुजरात के लोगों को इतना भारी नुकसान हुआ और ये मीडिया में नहीं आता, तो एक साल तो गुजर चुका था, हमें और और इतने घहरे क्यों हैं, कि उसकी कीमत देश की सीमाओं पर भी हमें अदा करनी पड़ती है, गुजरात में के भीतर भी हमें उसकी सीमा, उसकी कीमत अदा करनी पड़ रही है, किस स्तर तक आपके ये रिष्टे हैं, अब तो मुझे लगता है कि ये जो आप अनिंस्टॉल करने से काम नहीं चलेगा, सिस्टम में एक वाइरस है, अब उस वाइरस को निकालना होगा, दोजार चौबिस की इंजार हो रही है, कि वाइरस को निकाल दें, अब ये अब ये अब ये अब से काम चलेगा नहीं, क्योंकि रिष्टा कुछ और ही है यहां, हमारे सवाल है, उसने यहां आकर बनाई, पुलीस के जवान उसको प्रमोट कर रहे हैं, उसका एडविटिस्मेंट कर रहे हैं, उसका विज्यापन दे रहे हैं, कहां है EOW, कहां है ED, कहां है CBI, कहां है NIA, कहां है DRI, या सिर्फ यह तमाम एजनसीज विपक्ष के लिए बनी हैं, जहां देश क का नुकसान हो रहा हो, देशवासियों का नुकसान हो रहा हो, वेर आर दीज एजनसीज, और सरकार क्या, जो अपने आपको चौकिदार मानती है, यह ट्रैवल एजनसी बन गई है, स्कैम्स्टर्स की, आईये साब, आईये लूट के चले जाईये, तो यह सरकार चल रही है, यह ट्रैवल एजनसी चल रही है, और डैनी डेटा एप को प्रमोट क्यों किया गया, किसके इशारे से प्रमोट किया गया, इसका जवाब यह देश मांग रहा है, इस अभियान के पीछे, इस प्रचार अभियान के पीछे कौन था, खुद पुलीस तो, मैंनी मानता कि अप तरप्रदेश की पुलीस आपने देखी अभी टीवी पर, स्क्रीन पर, इस एप के पीछे कुछ शेल कंपनी बनी, वो पैसा योरप गया, वो पैसा दुबई गया, युक्रेन गया, जहां जहां गया, उस पूरा एक वाइट पेपर इस विशे में देश के सामने जारी करना चाहिए, देश को जवाब चाहिए, जो 1200 लोगों का 1400 करोड लुटा है, वो जवाब मांग रहे हैं, आपके सवाल, अलग-अलग रिपोर्ट्स हैं, कुछ जगें 2300 करोड, कुछ जगें 4600 करोड, तो मुझे लगता है एक श्वेत पत्र जब आएगा, तो यह तमाम जानकार सब के सामने आएंगी, जिसमें गुजरात भी हो, उत्तरप्रदेश की पुलीज भी हो, सब जगें से इन्वेस्टिगेशन करके उसके बाद इन सवालों का उत्तर, इन सवालों का जवाब देश को मिलना चाहिए, पहले इस पे, are you saying that the Prime Minister was directly involved in this scam? I am just asking, how come a Prime Minister who spread a rumor about himself, that he is in total control of whatever happens in this country, inside and on the borders, how is it possible that within his state where he comes from a scam of this nature took place and the man has not been apprehended he's vanished how is it possible either the prime minister's the perception about the prime minister is wrong or something is missing somewhere we don't know sir आपने आजी ये बात उठाई है और आप ये कह रहे हैं ये सीमावर्ती डिस्टिक्ट्स है वहाँ पर ऐसा हुआ तो एक तरीके से सेक्यूरिटी का भी एक बड़ा पॉइंट अफ्यूस में उठता है क्योंकि इससे पहले आप लोगों ने प्रेस कॉंफिरेंस करें थी एक बात उठाई थी जम्मू कश्मीर में एक व्यक्ति पीमो का जो है लेटर लेकर और सारी चीज है तब सबके सामने आगे प्रधान मंत्री का नाम का दुरूपयोग करते वे एक नहीं दो नहीं चार चार पांच पांच उधारन आपके सामने हमने रखे हैं प्रधान मंत्री जहां से आते हैं उस इलाके से वाड़नगर से एक क्रिकेट का एक स्कैम मैंने खुद प्रेसव कोदी तमाम आपके सामने हम ने चोकसी सब उधारना आपके सामने रखे हैं और अब तो ये हद हो गई कि गुजरात में घुसकर आता है चीन का एक नागरिक पाटन और बनसकांठा में बैठ कर सीमावर्ती जिलों में बैठ कर इतना बड़ा स्कैम करके चला जाता है न वो गिरफतार होता है न सरकार इस पर कोई उत्तर देती है ये तो मीडिया का धन्यवाद है कि कुछ आया सामने तो सबकी जानकारी में ये बात आई तो प्रधान मं नहीं है क्या हो रहा है इनकी अपनी सरकार में इनकी अपनी नाक के नीचे और या ज्यान है फिर भी हो रहा है दोनों ही केसिज में सवाल बहुत गंभीर उठते हैं या तो आप नाकाबिल हो या आप जानते वे भी आखें और कान और मूँ बंद रखे हो कि देश तो कीमत आपके पाठी के लीडर संदीब दिख्षित का भी बयान आया है जो उनों ने ये कहा है कि हमें बार बार आमादमी पार्टी को कोई क्लारिफिकेशन देनी की जरुवत नहीं है जिस तरीके से दो दिन पहले उनोंने बोला कि हम मीटिंग जो होने वाली है मुंबए उसमें हम नहीं लेंगे तो वी शुट नॉट गिव एवरी टाम क्लारिफिकेशन तो आमादमी पार्टी को तो दो दिन पुरानी बात हो गई उत बात भी खतम हो गई अब इस पर दिन पुरानी वहीं वो चैप्टर वहीं क्लोज हो गया था तो अब उस चैप्टर को मैं नहीं समझत हैं। उसका उत्तर हम देने में नाकामियाब रहे हैं, as a country, as a government, इसमें कुछी को कोई संशे नहीं है, बात की थी आपने लाल आँख दिखाने किया, आपके अपने राज्ये में घुसकर, वो 1400 करोड का स्कैम करके निकल गए, और आपको कुछ जानकारी नहीं थी, ये कैसे मान ले ह तो सवाल बहुत गंभीर है चीन पर, और चीन से प्रधान मंत्री के जो रिष्टे हैं, वो रिष्टे भी बहुत बड़ा प्रश्ण चिन खड़ा करते हैं. कितने कभी भी निकालने, उससे क्या फरक पड़ता है, हारने का तो दिन एक ही है न, फिक्स्ट, रिजल्ट तो ऐसा नहीं न, कि पहले आ जाएगा उनके लिए, उनकी हार तो उसी दिन होगी, जिस दिन हमारी जीत होगी, वो तारीख नहीं बदली जा सकती, पहला सवाल कि इंडिया आलायन्स आने वाले लोकसभाग की लिए एक स्ट्राइटीजी बना रहे हैं कि किस तरह से इस सरकार को शिकस्त दें, बड़ा स्पष्ट है, बार-बार ये दोराया जा चुका है. पवंजी, एक सवाल ये है, जो दो-तीन चीजे आरही है, एक तो अन अकैडमी वाला एक मसला आया है, एक अशोका इंवर्सिटी को लेकर के भी आया, वहां के कुछ प्रोफेसर्स ने एक स्टेटमेंट जारी किया, ये जो सिक्षा जगत से जुड़ी हुई जो चीजे चल कुछ स्टेटमेंट्स को लेकर के उसको आपकी पार्टी का क्या उस पर रुख है, जहां तक मैंने उस अध्यापक की बात सुनी वीडियो देखा, तो उसने तो किसी का नाम नहीं लिया, उसने तो अनपढ़ नेता बोला, अब कोई परसनली ले ले लेता है, तो उसमें तो और शिक्षा से, शिक्षन जगत से ऐसा क्या दुश्मनी है इनकी, कि जब से सरकार में आये हैं साहिब, यूनिवर्सिटी इसके पीछे पड़े रहें, वो उसमानिया यूनिवर्सिटी हो, जवालाल नहरू विश्विध्याले हो, अलिगर्ड मुस्लिम यूनिवर्सिटी ह अशोका यूनिवर्सिटी हो, प्राइवेट अकेडमी हो, जहां देखो यूनिवर्सिटी इसके विशेष दुश्मनी है कि जहां ज्यान हो, अब यहां तो साब आप हर विश्विध्याले का नाम बदल के वाट्साप विश्विध्याले रख लो, फिर देखो कैसे से इतना प्रभावित हो, तो जाहिर सी बात है उसको विश्विध्याले उसे और ज्यान के इन मंदिरों से दुश्मनी होगी। आप चाहते हैं कि हम भी वैसे हो जाएं कि अगर कोई प्रधान मंत्री हमारी सरकार या हमारी पार्टी का नहीं हो, तो हम उसको बिल्कुल इज़त देना बंद कर दें, आदर देना बंद कर दें, आप माफ किजेगा हम अपनी मानसिक्ता मोदी जी की वज़े से तो नहीं ब रहेगी, कोई बदल नहीं सकता. The slogan of clean politics will take immediate and urgent corrective steps. The entire country, the entire city of Delhi is waiting for those corrective steps. Sir, Bihar के अररिया में पत्रकार की गोली मारकर हत्या कर दी और कल ही मुख्यमंत्री नितिश कुमार का बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अपराद कम हो रहा है. अब BJP इस पर ये कह रही है कि जंगल राज को जंता राज बताया जा रहा है बेहार में और लगात इससे कुछ दिन पहले ये पुलिस कर्मी की भी हत्या की गई थी. अपराधियों को की गिरफतारी तुरंथ होगी हमें पूरी उम्मीद है और इस तरहें के अपराधों पर लगाम करने की जो प्रयास है सरकार के वो काम्याब होंगे इसकी भी हमें पूरी उम्मीद है. धन्यवाद, तैंक्यू.